हेलो एवरीवन, दिव्या सुपर किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आजकल सर्दियों का मौसम है और मार्केट में मटर बहुत अच्छे मिल रहे हैं, इसलिए आज मैं लेके आई हूँ मटर के पराठे की रेसिपी। मटर का पराठा बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे अगर अच्छी तरह से भर के बनाएँगे तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही साथ ये जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करें, क्योंकि मेरे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हरे मटर के पराठे बनाने के लिए देख लेते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। ये मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, इसके जगह आप चाहो तो मैदा भी यूज़ कर सकते हो। और ये मैंने फ्रेश मटर लिया है, ये डेढ़ कप है, इसके जगह आप फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हो। थोड़े से मैंने ये धनिया के पत्ते लिए हैं। वन टीस्पून मैंने ये साबुत धनिया लिया है, इसको मैंने क्रश करके रख लिया है। और वन टीस्पून मैंने ये जीरा लिया है। वन फोर टीस्पून मैंने ये हल्दी का पाउडर लिया है और दो हरी मिर्च लिया है और चार पाँच मैंने ये लहसुन लिया है। हरी मिर्च अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। और एक चुटकी मैंने ये हींग लिया है और नमक स्वाद के अनुसार लेंगे और रिफाइंड ऑयल लेंगे पराठा बनाने के लिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पराठे बनाने के लिए सबसे पहले एक डो बना के रख लेंगे। उसके लिए मैंने आटे को ये एक बोल में रख लिया है और इसमें हाफ़ टी स्पून मैं ये नमक डाल देती हूँ और वन टीस्पून ये मैंने जो रिफाइंड ऑयल रखा था वो डाल देंगे और उसको मिक्स कर लेंगे। तो अभी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। तो मैंने ये सॉफ्ट डो बना के रख लिया है। अब इसको 15-20 मिनट के लिए रख देंगे। जब तक आटा सेट होता है, तब तक मैं इसके स्टफिंग बना लेती हूँ। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने दो छोटे चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। ये तेल गरम हो गया है। अब मैं इसमें ये जीरा डाल देती हूँ। जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा, फिर मैं ये हींग डाल देती हूँ और ये लहसुन और हरी मिर्च जो मैंने रखा था वो भी डाल देंगे। थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेंगे। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो लहसुन और हरी मिर्च को छोटा छोटा काट के भी डाल सकते हैं। मैं इसमें ये हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। हल्दी पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा ही डालेंगे और ये धनिया पाउडर भी डाल देंगे।
और फिर मैं ये हरे मटर डाल देती हूँ। अब इसको चला लेंगे। अब मैंने हरे मटर को भी डाल दिया है। गैस का फ्लेम स्लो ही रखेंगे और नमक भी डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। तो अभी मैंने नमक डाल दिया है और इसको चला लेंगे। और इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है पकाने के लिए, क्योंकि इसमें मैंने जो नमक डाला है, इससे इसका पानी रिलीज़ होगा और इसी में ये मटर पक जाएगा। गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसको ढक्कन लगा लेंगे और पाँच छः मिनट तक इसको पका लेंगे। तो अभी मैंने छः सात मिनट के लिए इसको पका लिया है। अभी अच्छी तरह से मटर पक चुका है। अगर आपका मटर जलने लगे तो आप थोड़ा सा पानी डाल के और इसको पका सकते हो। अब तेज फ्लेम कर देंगे और थोड़ा सा इसको सूखा करके निकाल लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसको अच्छी तरह से सुखा लेंगे। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ और इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अभी ये मटर ठंडा हो गया है और मैंने इसको मिक्सी के एक जार में डाल दिया है। अब इसको ग्राइंड कर देंगे। इसको दरदरा ही पीसेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। तो अभी मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। ये ऐसा दरदरा इसको ग्राइंड करेंगे। अब इसको एक बोल में निकाल लेंगे। अभी मैंने इसको एक बोल में निकाल लिया है। अब इसमें ये धनिया का पत्ता डाल देंगे। धनिया का पत्ता डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। तो अब पराठे बनाएँगे। पराठे बनाने के लिए ये जो मैंने डो बना के रखा था, इसको एक बार और अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। मिला के और फिर इसकी छोटी बड़ी जैसी साइज़ के आप पराठे बनाना चाहते हो, वैसे आप इसकी लोई बना सकते हो। लोई बना के सारे ऐसे रख लेंगे। तो अभी मैंने एक लोई ले लिया है और उसको दोनों हाथों से ऐसे दबाते हुए ऐसे गोल गोल चिकना कर लेंगे इसको और फिर सूखा आटा लगा लेंगे और फिर ऐसे गोल गोल करके और इसकी एक कटोरी जैसी सेप बनाएँगे। ऐसे घुमाते हुए एक ऐसी कटोरी जैसा सेप बनाएँगे और इसमें एक या डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालेंगे। ऐसे स्टफिंग डालेंगे। फिर ये दोनों हाथों से इसको ऐसे प्रेस करेंगे और ये सब तरफ़ से इसको ऐसे बंद करेंगे। ये ऐसे सब तरफ़ से बंद कर देंगे और फिर जो इसका एक्स्ट्रा आटा है वो थोड़ा सा ऐसे तोड़ के हटा देंगे और फिर सूखा आटा लगा लेंगे।
और फिर इसको बेल लेंगे। हल्के हाथों से इसको बेलना है, बहुत ज़्यादा इसको दबा के नहीं बेलें, हल्के हाथों से इसको बेलेंगे। इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, हल्का सा मोटा ही रखेंगे। ऐसे पराठे बना के रख लेंगे। एक तरीका मैं और बता देती हूँ, एक लोई लेंगे, दोनों हाथों से ऐसे मसल के इसको चिकना कर लेंगे। उसके बाद सूखा आटा लगाएँगे और उसके बाद इसको बेल लेंगे, ऐसे बेल लेंगे। उसके बाद फिर इसमें स्टफिंग डालेंगे, एक डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालें। उसके बाद फिर इसको उठा के और फिर ऐसे ये इधर से ऐसे सब मिला के ऐसे दबा के प्रेस कर देंगे इसको, ऐसे करते जाएँगे। और फिर इसका भी जो एक्स्ट्रा आटा है उसको निकाल लेंगे और फिर इसको ऐसे दबा देंगे, दबा के सूखा आटा लगा लेंगे और फिर बेल लेंगे। हल्के हाथों से प्रेस करते हुए इसको बेल लें। ऐसे भी आप बना सकते हो, जो तरीका आपको पसंद हो वो तरीके से आप पराठे बना सकते हो। तो पराठा बनाने के लिए मैंने एक तवा रख दिया है गैस पे और ये तवा गर्म हो गया है। अब मैं ये पराठा डाल देती हूँ। अभी एक तरफ से सिक गया है, अब मैं इसको पलट देती हूँ। तो अभी ये सिक गया है, अब मैं इसमें तेल लगा देती हूँ। आप रिफाइंड ऑयल लगा सकते हैं या घी लगा सकते हैं, आपको जो पसंद होगा आप वो लगा सकते हो। दोनों साइड में ऐसे लगा लेंगे। ये पराठों को दबा दबा के इसको सेक लेंगे और ये जो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा फिर इसको निकालेंगे। अब ये पराठा गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है दोनों तरफ से। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो मैं एक पराठा डाल देती हूँ। पराठे को दोनों साइड से सेक लेंगे, फिर इस पे ऑयल लगाएँगे। गैस का फ्लेम स्लो ही रखेंगे।
देंगे। देखिए ये पराठा कैसे फूलने लग गया है। अब ये दोनों तरफ़ से गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। आप देख सकते हो दोनों साइड से। मैं इसको निकाल के रख लेती हूँ। ऐसे ही सारे पराठे बना के रख लेंगे। तो देखिए, ये हरे मटर के गर्मा गर्म पराठे बन के तैयार है। मैंने इसे सर्व कर दिया है। मैंने इसे दही और अचार के साथ सर्व किया है। आप चाहे तो इसे आलू की करी वाली सब्ज़ी के साथ सर्व कर सकते हो। आप मेरे स्टाइल से बनाइए, खाइए और अपने कमेंट करके मुझे बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।